हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारे एजुकेशन यूटूब चैनल में आज हम बात करने वाले हैं रास्तान पटवारी दोजा देश चो इसकी वेकिंसी के बारे में इसकी सेलरी के बारे में जानेंगे इसकी प्रोबेशन पीरियोड में सेलरी क्या होती है और प्रोबे इसका ग्रेट पर होगा आपके जोईस्टों का ग्रेट पर होगा लेवल फाइब में रखा गया है इसे और अगर प्रोबेशन पीरिड के दोरान बात करें तो आपकी सेलरी जो फिक्स सेलरी होगी वह है आपकी 14600 यह पटवारी की सेलरी होगी और इसमें आपके जी जो चकी कटोती 440 तो इन दोनों को प्लूस करके 1140 तो इन अब आपकी जो प्रोबेशन परिडियम में फिक्स सेलरी होगी वह है 13400 यह पके प्रोबेशन प्रियाट के अंदर फिक्स सेलरी है आपको को बत्ते अगरा लागू नहीं होगे प्रोबिशन पिरिएट दॉरान त तो साल तक फिक्स रहेगी अब बत गते हैं कि आपके के बात कि ऑग ल्हाओ मंतिक सेल्री है और इसके अलाव आपके जो अलाउंस के प्रकार से है वर देए एचारे जो है आपको तीय मिलेगा 42 परसेंट और अचारे आपको नो परसेंट और 18 परसेंट आप कि इस परकार से मिलेंगे ये कुछ पांच मुझी की शेरों के अनुसार तो यह आपका डीय और एचारे और डीय अगर 42% के हिसाब से देखा जाए तो आपको 8,736 मिलेगा और एचारे आपका 9% जो 1,872 यह है आपका एचारे और अभी अब देखते हैं कि आपकी जो ग्रोस सेलरी है प्रस आपके जो दिये है 8,736 प्रस आपका जो एचारे है 1,872 तर इन सब को मिला कि आपकी जो प्रोपर सेलरी बनेगी जो आपके अकाउंट में आएगी वह है आपकी 31,407 यह आपकी प्रोपर सेलरी होगी और इसमें आपको भत्ते वागर सब लागू हो गए हैं तो अब आ आपके जो प्रोपरिशन पीरियर के बाद कर्टोती होगी वह है आपके जी पी आपकी 1450 और आप जे जसकी वही 440 यह आपके प्रोपरिशन पीरियर के बाद होगी और आपके स्टेट इंशुरेंस यानि आई आपके एसाइए की 800 तो आपके नेट सेलरी हो गई आपके 31408 माइनस 200 2690 तो आपकी जो पर्मानेट सेलरी रहेंगी 28770 यह है आपकी फिक्स सेलरी होगी और आपको फिर हर साल एग्रिमेंट लगते रहेंगे उस अनुसार तो आपको जो प्रोपरिशन पीरिड के बाद 718 यह कटोती होते हुए आपकी जो आपके सेलरी बनेगी वही रहेगी तो यह आपने जशना की पटवारी की सेलरी किस परकार से होती है तो यह है तो जाथ यह इससbenद अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो सबस्क्राइग करें